जितने भी हिंदू भाई हैं मेरे, जितने भी हिंदू भाई हैं, भाई तुम्हारे जो धर्म पे कब्जा हो चुका है, हम तुम्हें बता देते हैं, गारंटी तुम्हें बता देते हैं तुम्हारे धर्म पे कब्जा हो चुका है।
हाँ जी, नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम और हेलो आप सभी लोगों को भाइयों। लेके चलता हूँ इस वीडियो में अपने बड़े भाई अभी भाई की ओर। AviDandiya बात कर रहे हैं कि कैसे इन पॉलिटिशियंस ने देश पे ही नहीं धर्म पे भी कब्जा कर लिया है। अभी भाई को बहुत ही एक्सपीरियंस है, आप लोग उनकी बात सुने और कुछ उनकी बात में दम लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। कोई सवाल हो तो कमेंट्स में जरूर पूछिएगा। बिना समय नष्ट किए अपने सीधे मैं आपको लेके चलता हूं अपने बड़े भाई अभी भाई की ओर।
नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल आप लोगों को। बहुत टाइम बाद मैं लाइव हुआ हूँ, तीन चार महीने हो सकते हैं। बहुत पोस्ट किए मैंने, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ पिछले छः साल से। हम्म? सत्य ही धर्म है, जहाँ सत्य नहीं है वो धर्म हो नहीं सकता। और जो लोग सत्य के रास्ते पे नहीं है वो ढोंगी होते हैं, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, जो सत्य के रास्ते पे नहीं है वो ढोंगी है। आप कितनी बारी पूजा कर लो, कितनी बारी नमाज पढ़ लो, मगर अगर सत्य के रास्ते पे नहीं हो तो आप ढोंगी हो। बड़ी सीधी सीधी बात है। खैर, मैं तो 2014 अक्टूबर से बोलता आ रहा हूँ। कई लोग आए, मैं बहुत लोगों की बातें सुनता हूँ, बहुत लोगों के डिबेट सुनता हूँ, कई लोगों के विचार सुनता हूँ, मगर एक विचार मैंने अभी तक सुना नहीं है अपने देश में। ये जो सरकार है ना, हम्म, इन्होंने कोई ईवीएम पे या किसी जाति पे, किसी जात पे कब्जा नहीं किया, इन लोगों ने धर्म पे कब्जा किया है। अब आप देखिए कि 80% अपने देश में हिंदू हैं। उस 80% में मेरे हिसाब से आज की तारीख में 75% दर दर की ठोकरें, दो रोटी कमाने की जद्दोजहद में लगे रहते हैं। सबसे ज्यादा इमोशनल अत्याचार कहाँ हो सकता है, वो होता है धर्म पे। तो इन लोगों ने धर्म पे कब्जा किया। हम्म? धर्म पे जैसे ही कब्जा किया है तो इन, इनको सहानुभूति मिली, क्योंकि जो, जो अनसक्सेसफुल है अपनी लाइफ में, जो लोग दर दर की ठोकरें खा रहे हैं 2014 से पहले और आज तक, उन लोगों को ऐसा लगा कि धर्म की आड़ में कि कुछ बहुत बड़ा कारनामा कर देगी सरकार। नहीं, धर्म की आड़ में सिर्फ़ एक ही कारनामा होता है, वो है चुनाव जीतना। बाकी कुछ दिखाने को है नहीं। तो जब तक इन लोगों का कब्जा नहीं छुड़वाओगे ना धर्म से, जब तक आप लोग, आप लोगों को किसी भी मुश्किल, जो भी मुश्किल स्थिति आती है आप लोगों की, उससे आप लोगों को निजात नहीं मिलने वाली। जो भी है आज की तारीख में, चाहे आप देख लीजिए बगदादी ने क्या किया। बगदादी जो सबने सुना होगा, बगदादी, ओसामा बिन लादेन, इन लोगों ने क्या किया था? इन लोगों ने ऐसे लोगों को पकड़ा था मुस्लिम कम्युनिटी में जो लोगों को पता नहीं था कि वो आगे जाके क्या करने वाले हैं। उन्होंने सहानुभूति बटोरी थी, है? धर्म की आड़ में आतंकवाद क्रिएट किया था। आज की तारीख में भी यही हो रहा है। ये एक पंडित है कोई, सरस्वती, you know, यति सरस्वती, मेरे हिसाब से आतंकवादी है ये। हम तो खुला बोलते हैं, जो आतंक फैलाता है वो आतंकवादी होता है। आतंकवादी, आतंक का क्या परिभाषा होती है? जो आपको डराता है वो आतंकवादी होता है। बड़ी सीधी सीधी बात है। ये थोड़ी ना कि कमर में बम बांधे और वो आतंकवादी हो गया। जो आपको डराएगा वो आतंकवादी है। बड़ी सीधी है यू नो कैलकुलेशन। तो आज की तारीख में ये जो आदमी कर रहा है, you know, जो भी है, ये पंडित शंडित जो भी है, मुझे नहीं पता कौन है ये, मगर ये आतंकवादी है। कहीं भी जिस देश के अंदर लॉ काम कर रहा हो ना, वहाँ ये लोग सरवाइव कर ही नहीं सकते, कर ही नहीं सकते। अब देखिए, मजे की बात यह है कि फरमान जारी होते हैं। मैं तो बहुत बहुत ओपनली बोलता हूँ, खुले में बोलता हूँ, आप लोगों को पता है। 2014 से जो मेरे से जुड़े हुए हैं सब लोगों को पता है, मैं बहुत खुले में बोलता हूँ। मैं कोई घुमा फिरा के बोलने की मेरी आदत नहीं है। जब जब चुनाव होते हैं तब तब ऐसे स्टेटमेंट कहीं ना कहीं से आते हैं। इसी को भी पोलराइजेशन बोलते हैं। मगर इसमें मुस्लिम कम्युनिटी की गलती है कि वो लोग रिएक्ट कर जाते हैं। अभी एक आदमी ने रिएक्ट कर दिया कि इक्यावन लाख रुपया वो उसको देगा, चाहे उसकी इक्यावन लाख की औकात है या नहीं है वो अलग बात है, मुझे नहीं लगता है, मगर इक्यावन लाख रुपए वो देगा जो इस बाबा का सर कलम करके लाएगा। मुझे बताएँगे कितनी बारी सर कलम हुए हैं आज तक, कितनी बारी जारी किए गए फतवे, आज तक फतवा हुआ है क्या, कितनी बारी एफआईआर लगाई है आप लोगों ने, कुछ हुआ है क्या आज तक? कुछ नहीं होगा, सिर्फ ड्रामा है। The problem is too fast too soon, बहुत जल्दी रिएक्ट कर देती है मुस्लिम कम्युनिटी, बहुत जल्दी। जैसे आज की तारीख में वो आम आदमी पार्टी के एक एमएलए हैं, अमानतुल्लाह खान है, क्या नाम है उनका, उन्होंने इमीडिएटली रिएक्ट कर दिया ट्वीट पे। आपको रिएक्ट करने की जरूरत नहीं है, ज़रूरत ही नहीं थी आपको रिएक्ट करने की। वो यही चाहते थे रिएक्ट करे। जैसे ही आप रिएक्ट किए, ऑल पोलराइजेशन हो गया। बंगाल का चुनाव चल रहा है, तभी ये आदमी अभी लेटली पिछले एक महीने से स्टेटमेंट्स दे रहा है। नहीं तो उससे पहले ये स्टेटमेंट को गुपचुप में दिया करता था, अभी ओपनली दे रहा है क्योंकि उसको पता है बंगाल चुनाव है, बंगाल के चुनाव में पोलराइजेशन करना है। मगर हमारे मुस्लिम भाई क्या है कि कच्ची गोटियाँ उठा लेते हैं। मैंने बहुत पहले कहा था, बहुत पहले, मुस्लिम कम्युनिटी के पास आज की तारीख में होंगे लीडर होंगे, शहनवाज हुसैन हैं, गुलाम नबी आज़ाद साहब हैं, ओवैसी साहब हैं, सब हैं, पर कोच नहीं है। और मैंने एक बात और कही थी कि मैंने रिक्वेस्ट करी थी, कही नहीं थी, मैंने रिक्वेस्ट करी थी कि मुस्लिम कम्युनिटी में जो युवा है ना आज की तारीख में 18 साल से 25 साल तक, वो Social Media छोड़ दे। उसका रीज़न मैं बता देता हूँ। हम जैसे सेक्युलर लोग हैं ना, हम लोगों को कई बार प्रॉब्लम हो जाती है आप लोगों से। आप लोगों का एक स्टेटमेंट हम लोगों को दो कदम पीछे करने को कर देता है मजबूर, क्योंकि ये जो कट्टर हिंदू हैं ये हमारे पीछे पड़ जाते हैं। फिर फिर हम क्या करें, मगर वो बदलाव आ नहीं सकता क्योंकि आज की तारीख में तमंचा दे दिया गया है कि रात को नौ बजे बैठ के इसके अंदर बातें करते रहो, इसका कोई हल नहीं निकलने वाला। तो मैं आज की तारीख में आप लोगों को सिर्फ ये बात कह रहा हूं, जितने भी हिंदू भाई हैं मेरे, जितने भी हिंदू भाई हैं, भाई तुम्हारे जो धर्म पे कब्जा हो चुका है, हम तुम्हें बता देते हैं, गारंटी तुम्हें बता देते हैं, तुम्हारे धर्म पे कब्जा हो चुका है। देश पे कब्जा हो या नहीं हो, देश बिके नहीं बिके, मगर धर्म रोज बिक रहा है। सियासत की आड़ में धर्म का बाजार लगाया जाता है, ठीक है। जब धर्म का बाजार किधर लगाया जाता है, जहाँ पे ग्राहक बहुत होते हैं। ग्राहक कौन है? हिंदू हैं अपने देश में, मुसलमान नहीं है, सिख नहीं है, ईसाई नहीं है, हिंदू है। और हिंदू बेरोजगारी, अगर आज की तारीख में बेरोजगारी देखी जाए तो हिंदुओं में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी है, क्योंकि आबादी में भी हिंदू ज़्यादा है तो बेरोजगारी भी हिंदुओं की ज़्यादा होगी। अगर बेरोजगारी हिंदुओं की दी है तो उनको रिलीजन की, धर्म की अफीम चटा दो, वही अफीम ये सरकार चटाती रहती है और ये चाटते रहते हैं। इन लोगों को ये नहीं पता, मैंने कई बार ये अपने वीडियो में बात कही है, ये जितने कट्टरपंथी हैं, ये जो भी है ना, ये हिंदू शेर, एक तो ये इंसान से जानवर कब बन गए मुझे ये समझ में नहीं आती। ये जो हिंदू शेर है आज की तारीख में, ये दो कौड़ी के हैं, दो कौड़ी के लोग हैं। हम तुम्हें गारंटी बताते हैं, इनकी माँ ने पच्चीस हजार रुपये की धोती मांग ली ना दिवाली पे, तो ये नंगे घूमते फिरते हैं, अब अपने घर की चार दीवारी पे नजर आएंगे। इन लोगों की ये औकात है। Social Media, हमने तो एक मुहिम चालू कर रखी है, मोहब्बत के दंगे। 2015 में शुरू कर दी थी हमने मोहब्बत के दंगे। दंगे करो तो मोहब्बत के करो, हम तो शुरू से ही बोलते हैं भाई तुम आए अकेले, जाओगे अकेले, तुम काहे को काहे को उछल कूद मचा रहे हो बंदरों की तरह। हम तो सीधा बात करते हैं ना, अपनी पढ़ाई लिखाई में ध्यान दो, अपने धंधे में ध्यान दो, वो करोगे तो देश आगे बढ़ेगा। ये जो धर्म की अफीम चाट ली तुम लोगों ने, इससे तुम्हारा क्या होने वाला है। और मुझे बड़ी हैरानी होती है यार, मैं आप लोगों को बताता हूँ, मैं कई लोगों की प्रोफाइल पे जाता हूँ, हम्म, छत डलाने के पैसे नहीं है आज की तारीख में, छप्पर के नीचे बैठे हैं और ज्ञान पेलते रहते हैं राजनीति का। हम लोगों से जो हम उस जमाने के हैं जब राजस्थान में हरिदेव जोशी, शिवशरण माथुर और हीरालाल सीएम हुआ करते थे, उस जमाने के जो आज के नेता तो पैदा भी नहीं हुए थे, हम उस जमाने से राजनीति समझ रहे हैं। तो भाई राजनीति हर किसी की खीर नहीं होती, इसके लिए अनुभव का जरूरत होता है। अंधभक्ति नहीं, अनुभव। जिनको अनुभव होता है ना वो राजनीति समझते हैं, जिनको अनुभव नहीं होता ना वो अंधभक्ति करते हैं। समझ जाओ, चाहे वो ओवैसी के अंधभक्त हों चाहे आज की सरकार के अंधभक्त हों, वो अंधभक्ति करते रहेंगे, ठीक है। और तुम्हारी जिंदगी, और मैं तो हरदम का है, 2014 में जो आज की तारीख में 18 साल का लड़का था 2014 में, मुझे बताओ आज 7 साल हो गए हैं, वो 25 साल का हो गया, 24 साल का हो गया, तूने अपनी जिंदगी में हासिल क्या किया आज तक? भाई प्रधान सेवक अमेरिका आते हैं ना, तो उनकी जो जलसा होता है उस जलसा में कभी ये भी नजर मारना, ये तो तुम सुनते हो कि प्रधान सेवक क्या बोल रहे हैं, मगर उस जलसे में भी नजर मारना कि किस उम्र के लोग वहां बैठे हैं। अस्सी परसेंट लोग जो होते हैं ना 25 साल से लेकर 40 साल के बीच में जलसे में होते हैं, वो सारे सक्षम लोग हैं, क्योंकि अंधभक्ति नहीं करी उन लोगों ने। तुम अपने पांव पे कुल्हाड़ी मार रहे हो, मैं तुम्हें बोलते आ रहा हूं, कोई भी सरकार हो इससे कोई लेना देना नहीं, मगर जब धर्म पे कब्जा होने लग जाए तो इसका मतलब समझ जाना कि देश, देश को एक तरह से रखेल बना दिया है। हम सीधी सीधी बात करते हैं यार, घुमा फिरा के बात करने की बात नहीं है। देश आज की तारीख में रखेल बन चुका है, जिसको आओ वो रखेल का इस्तेमाल करता है, अपनी सियासत चमकाता है और चल निकलता है। बड़ी सीधी बात है। और तुम लोग जो कि अंधभक्त बन बैठे हो, किसी भी सरकार के हो, चाहे वो कांग्रेस के हो, चाहे आम आदमी पार्टी के हो, चाहे बीजेपी के हो, चाहे किसी के हो, मुझे इससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तुम लोग उस वो जो है ना कोठा, सियासती कोठे के नीचे दरबान बैठे हुए हो, तुम और कुछ नहीं हो, तुम्हारा कुछ नहीं होने वाला। हम तुम्हें गारंटी बताते हैं। तुम लोगों को अंदाजा भी नहीं है भाई, तुम लोगों में से 80 परसेंट जो अंधभक्त मेरी बात सुन रहे ना, सुनो, तुम में से 80 परसेंट लोग तो बंबई तक नहीं गए हो। तुम क्या जानते हो यार आज की तारीख में, क्या है तुम्हारा, क्या अनुभव क्या है तुम्हारी जिंदगी में? कुछ नहीं है। तीस तीस साल के तुम लौंडे लपाटे हो गए हो, बाप दादा की बनाए हुए घर के नीचे बैठे हुए हो, शर्म नहीं आती? खुद की अपनी छत नहीं डाल सके और तुम ज्ञान पेलते हो, वो भी राजनीति का ज्ञान पेलते हो, हा? हिंदू शेर बन बैठे, हिंदू रक्षक बन बैठे। श्री राम का कोई ईमेल या फोन नंबर आया था तेरे पास? फोन आया था क्या श्री राम का तेरे पास कि तू मेरा धर्म बचा, मैं मुश्किल में आने वाला हूं? कि श्री राम का कोई ईमेल है, कुछ है? तुम लोगों को अफीम चटा दी गई है धर्म की, और तुम लोग अपनी बर्बादी का कारण तुम खुद हो। कोई सरकार नहीं है, तुम खुद हो।
तो ये था अभी भाई का कहना। क्या आप लोग इनकी बात से सहमत हैं? नीचे कमेंट्स में मुझे लिख के बताइए। अभी भाई की अगर बात आपको पसंद आई तो इसको लाइक और शेयर इस वीडियो को जरूर करिएगा भाइयों, अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप्स में, अपने फेसबुक ग्रुप्स में। आज भी अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि इसी प्रकार हमारे अनेक सहयोगी एक्टिविस्ट्स, देशभक्त की वीडियोस, उनकी अच्छी बातें, उनकी देशभक्ति की बातें मैं बराबर आप तक लाते रहूं। और भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जुमला पार्टी और भारत देश की ये घटिया, झूठी, फरेबी, देशद्रोही भारतीय जनता पार्टी की सरकार को हम बराबर एक्सपोज करते रहे। जय हिंद और जय भारत।
शर्म करो की चोरी बंद करो, बंद करो, बंद करो। ईवीएम हटाओ, देश बचाओ। ईवीएम हटाओ, देश बचाओ। ईवीएम को हटाना है, देश को बचाना।
होता है। आप दो प्लस दो अगर दबाते हैं, नंबर चार आता है, रिजल्ट आता है। अगर उसकी चिप में दो के जगह आप तीन लिख दें, तीन की चिप डाल दें, ऊपर दो ही लिखा हो, तो दो प्लस दो जब आप चार करेंगे तो एक्चुअली पांच आ जाएगा। आप समझ रहे हैं? इसी किस्म का घपला ईवीएम के साथ हो सकता है और किया जा सकता है।